नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। स्वागत करते हैं हर भाई बहन का आपके अपने YouTube channel शिक्षा जगत के चैनल राष्ट्रहित में चैनल रॉकिंग इन्फॉर्मेशन पर। यह आपका हिंदी pedagogy यानी हिंदी शिक्षण विधियां का पार्ट नंबर तीसरा है। यहाँ पे तीस क्वेश्चन लेके आते हैं, देखते हैं तीस में से तीस आप कितना स्कोर अटेंड कर पाते हैं। ट्वेंटी प्लस अटेंड कर रहे हैं तो वाकई में आपका सिलेक्शन होगा, मेहनत कर रहे हैं, प्रिपरेशन आपका अच्छा है। अगर बीस से कम आ रहे हैं आपके मार्क्स तो समझ लीजिए आपका प्रिपरेशन करना अभी बाकी है। ठीक है, तो क्वेश्चन देखेंगे। पहला क्वेश्चन है, तीस महत्वपूर्ण प्रश्न चर्चा करेंगे, डिस्कस करेंगे। आपके syllabus के अनुसार सभी क्वेश्चन होने वाले हैं। पहला क्वेश्चन है, रचना शिक्षण में होता है। रचना शिक्षण में क्या होता है? अपने भावों का प्रभावी रूप से प्रकटीकरण, भावों का लघुकरण, लेखन कौशल का कम प्रयोग, दूसरे के भावों का हनन। तो अपने रचना शिक्षण में होता है दोस्तों अपने भावों का प्रभावी रूप से प्रकटीकरण। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे। अगला प्रश्न है कि व्याकरण भाषा का व्यवहारिक विश्लेषण है। जो व्याकरण होता है, व्याकरण भाषा जो व्यवहारिक विश्लेषण है, व्याकरण क्या है? भाषा का व्यवहारिक विश्लेषण है। किसने कहा है? पतंजलि ने, गांधी जी ने, स्पेंसर ने या स्वीट स्वीट ने? तो यहाँ पर देखेंगे स्वीट ने कहा है कि व्याकरण भाषा का व्यवहारिक विश्लेषण है। किसने कहा है? स्वीट ने कहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पर सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाटक शिक्षण की सर्वोत्तम विधि है। क्वेश्चन क्या है आपका कि नाटक शिक्षण की सर्वोत्तम विधि कौन सी मानी जाती है? तो अभिनय होती है, क्योंकि नाटक में क्या किया जाता है दोस्तों? अभिनय किया जाता है। तो ठीक है, आप ये चीज़ याद रखना कि नाटक शिक्षण है मतलब अभिनय विधि हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे कि कौशल एवं शिल्प का ज्ञान कौन सी शिक्षण पद्धति से मिलता है। क्या कोई प्रश्न कह रहा आपका कौशल एवं शिल्प का ज्ञान कौन सी शिक्षण पद्धति से मिलता है? बात की गई कौशल एवं शिल्प की, तो क्या हो जाएगा? बेसिक पद्धति से मिलता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर। अगला प्रश्न है आपका, किंडर और गार्टन शब्द का अर्थ है। बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, वीवीआईपी क्वेश्चन है आपके लिए कि किंडर और गार्टन शब्द का अर्थ है, तो पौधे और बगीचा से संबंधित अर्थ होता है। अगर इसका अर्थ निकाला जाए तो पौधे और बगीचा होगा, पहले पौधे होगा, बाद बाद में बगीचा आएगा। ठीक है, किंडर गार्डन, किंडर यानी क्या हो गया? पौधे, गार्डन यानी बगीचा। I hope आप अच्छे तरीके से समझ चुके होंगे। ठीक है, दो, इन दोनों क्वेश्चन में कंफ्यूजन बहुत होता है। ठीक है, ये दो क्वेश्चन फर्स्ट और सेकंड ऑप्शन दिया है तो पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, फ्रोबेल ने कहा कि, फ्रोबेल ने के क्या क्या कहा था? पहले लिखना चाहिए, पहले सुनना चाहिए, पहले पढ़ना चाहिए, फिर लिखना चाहिए, पहले सुनना चाहिए फिर पढ़ना चाहिए। तो फ्रॉबेल ने क्या कहा था? फ्रॉबेल ने यह कहा था कि पहले क्या पढ़ना चाहिए फिर लिखना चाहिए। जब तक हम पढ़ेंगे नहीं तो लिख नहीं पाएंगे, हमें पढ़ना आना चाहिए तभी हम लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे फ्रॉबेल लिखा है ना, तो हम पढ़ रहे हैं आपके लिए, तो फ्रॉबेल लिखा है, तो अगर हम पढ़ पा रहे हैं तो यहाँ पर हम आपका फ्रॉबेल लिख पा रहे हैं। ठीक है, यानी पढ़ पा रहे हैं तभी हम लिख पा रहे हैं। तो फ्रॉबेल ने यही कहा कि पहले पढ़ना चाहिए फिर लिखना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, उच्च अभिव्यक्ति स्तर बढ़ाने के लिए, जो उच्च अभिव्यक्ति स्तर बढ़ाने के लिए क्या आवश्यक होता है, तो उच्च स्तर, उच्च अभिव्यक्ति स्तर बढ़ाने के लिए आपको निबंधात्मक प्रश्न देने चाहिए, ठीक है। अभिव्यक्ति बढ़ाना वो भी उच्च स्तर में, ठीक है, तो आपका क्या हो जाएगा, निबंधात्मक प्रश्न देने से क्या होता है, बच्चे का उच्च अभिव्यक्ति स्तर बढ़ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि संधि समास पढ़ाने में यह विधि काम में लेनी चाहिए, यानी जब शिक्षक संधि समास बच्चों को पढ़ाता है तो कौन सी विधि काम में लेनी चाहिए, तो इसमें आपके कौन सी विधि होती है, आगमन निगमन विधि होती है, ठीक है। जब अध्यापक संधि समास पढ़ाते हैं कक्षा में तो कौन सी विधि उनको लेनी चाहिए, आगमन निगमन विधि लेनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि आदर्श वाचन का वक्ता होता है, जो आदर्श वाचन का, आदर्श वाचन मतलब क्या होता है, सत्य, ठीक है, आदर्श यानी सही, वाचन यानी बोलना, सही बोलने वाला जो वक्ता, वक्ता यानी बोलने वाला, ठीक है, होता है, कौन होता है भैया, शिक्षक ही होता है, ठीक है। बच्चे थोड़ा बहुत गड़बड़ी कर सकते हैं, माता और यह सभी तो नहीं होगा, ठीक है, लेकिन आदर्श वाचन की बात की गई, आदर्श वाचन आपका शिक्षक ही बोल सकता है। I hope शिक्षक बनने वाले हैं आप, ठीक है, तो आप लोग शिक्षक ही टिक करिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सुंदर लेखन का सही तरीका है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सभी अपडेट क्वेश्चन है, आपके syllabus के अनुसार क्वेश्चन है, इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। कि सुंदर लेखन का सही तरीका क्या होता है, तो श्रुत लेखन द्वारा। सुंदर लेखन कैसे होगा, श्रुत लेखन यानी सही जब लिखेंगे, यहाँ पे सुंदर लिखा हुआ है, ठीक है, अगर हम सुंदर में सा शरीफा वाला लिखा देंगे तो सुंदर लेख हमारा नहीं आएगा, ठीक है, वहाँ पे हमें सुंदर नहीं लिखेगा। सुंदर लेखन का सही तरीका हो श्रुत लेखन यानी सही लिखना, जैसे सुंदर इस तरह होता है तो हमें सुंदर इसी तरह ही हमें लिखना है, ठीक है, ये आपका सही लेख हो जाता है, ठीक है। जैसे वाचन लिखना है हमें, ठीक है, तो वाचन हम किस प्रकार लिख सकते हैं, ऐसे वाचन लिखते हैं, ठीक है। लेकिन कभी कभी होता है बचपन का लिख दे, वा लिख देंगे, आ लिख देंगे, वा, ठीक है लिख देंगे, चा लिख दे, वा वचन लिख देंगे, तो ठीक है ये आपका गलत हो जाता है, जबकि ये आपका सही हो जाएगा, ठीक है। I hope आप अच्छे तरीके से समझ पा रहे होंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, अगला प्रश्न है आपका कि भाषा सीखने के संबंध में कौन सा कथन सही है। क्वेश्चन क्या है, अगर भाषा सीखने के संबंध में, सीखने सिखाने के संबंध में कौन सा कथन सही होगा। सीखने सिखाने की बात की गई तो कौन सा हो जाएगा, भाषा परिवेश से सीखी जाती है, भाषा अर्जित करना सहज होता है, संचार माध्यम भाषा सीखने में मदद करते हैं। चौथा ऑप्शन है कि भाषा विद्यालय में ही अर्जित की जाती है, तो बिल्कुल सही बात है, भाषा जो सीखने सिखाने का संबंध होता है वह कथन होता है कि भाषा जो है आपके विद्यालय में ही अर्जित की जाती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, प्यारा सा क्वेश्चन है आपके लिए, हर भाई बहन के लिए, हर उस शिक्षक के लिए जो शिक्षक बनना चाहता है, अध्यापक बनना चाहता है, ठीक है। हिंदी भाषा की कक्षा में सुरेंद्र लिखते समय कठिनाई का अनुभव करता है, यानी हिंदी भाषा की कक्षा में सुरेंद्र एक बालक है, ठीक है, वह क्या करता है, लिखते समय कठिनाई का अनुभव करता है। यह समस्या क्या कहलाएगी, ये देखिए समस्या से अर्थ, अर्थ हो गया, ठीक है। तो कौन सी समस्या होगी भाई, डिस्ग्राफिया समस्या हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पे लिखने की समस्या बताई गई है, लिखने की कठिनता, कठिनता बताई गई है, तो लिखने की कठिनता में आपका डिस्ग्राफिया होता है, ठीक है।
I hope आप लोग अच्छे तरीके से समझ रहे होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचार दूसरे तक भली भांति प्रकट कर सकता है। कथन किसका है? भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचार एवं दूसरों तक भली भांति प्रकट कर सकता है। किसका कथन है? तो भैया ये कामता प्रसाद गुरु जी ही एक ऐसा कथन दे सकते हैं, ठीक है, कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों विचार जो है दूसरे तक भली भांति प्रकट कर सकता है, तो कामता प्रसाद गुरु हो जाएंगे, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भाषा की पाठ्य पुस्तकें हैं, जो आपकी भाषा है उसकी पाठ्य पुस्तकें हैं, कैसी पाठ्य पुस्तकें हैं? तो वो पाठ्य पुस्तकें क्या है? भाषा की जो पाठ्य पुस्तकें होती हैं वह साधन कहलाती हैं। किसकी साधन कहलाती है? भाषा की। भाषा की साधन को क्या कहलाते हैं? पाठ्य पुस्तक कहलाते हैं। तीन चार क्वेश्चन आपके इससे बन सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, हिंदी शिक्षण में नवाचार नहीं है। जो हिंदी शिक्षण में नवाचार नहीं है, क्या नहीं है भाई? सेमिनार का प्रयोग तो है, टोली शिक्षण विधि का प्रयोग भी है, खेल खेल में शिक्षा भी है, लेकिन सूचनाओं का जो आदान प्रदान है वह हिंदी शिक्षण में नवाचार नहीं होता है, ठीक है। यानी कि fourth option according to question सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा रखना ये संभव है। जो बच्चों की भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति होती है उसका लेखा जोखा रखना संभव है। किस पर है भैया? वो पोर्टफोलियो पर संभव होगा, ठीक है, क्योंकि भाषा संबंधी क्रमिक प्रगति का लेखा जोखा बात की गई तो वह आपका कहाँ पर होगा? पोर्टफोलियो पर संभव होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि खेल विधि के प्रवर्तक है। आपकी जो खेल विधि है उसके प्रवर्तक कौन है? हेनरी काल्डवेल कुक हैं, स्पेंसर हैं, कॉमन सेल डेल हैं, या आपके रॉबिन्सन पाल जी हैं। तो खेल विधि के प्रवर्तक कौन है? आपके हेनरी कॉल्डवेल कुक जी हैं, ठीक है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया तो आप इसे नोट कर लीजिएगा। और pdf फाइल पाने के लिए आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं आप लोग, वहां आपको दो या तीन दिन में pdf फाइल भी फ्री में उपलब्ध कराई जाती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखेंगे, निम्न में से सिद्धांत सूत्रों के विपरीत है। देखिए जो सूत्रों के विपरीत सिद्धांत है वह कौन सा होता है? ज्ञात से ज्ञात की ओर होता है, ये तो नहीं होता है। विशेष से समान, ये भी नहीं होता है। लेकिन संश्लेषण से जो विश्लेषण की बात की गई है, यहाँ पर सूत्र के विपरीत आपका यहाँ पे सिद्धांत है, क्योंकि संश्लेषण से विश्लेषण किया गया है, ठीक है। तो ये आपका सूत्र के विपरीत कौन सा हो जाएगा? तीसरा ऑप्शन सूत्र के विपरीत हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि खंडान्वय विधि का दूसरा नाम क्या है? जो आपकी खंडान्वय विधि है इसका दूसरा नाम क्या है? तो इसका दूसरा नाम क्या है? प्रश्नोत्तर विधि। प्रश्नोत्तर विधि को हम खंडान्वय विधि से के नाम से जाने जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्राथमिक स्तर पर कविता शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ विधि है। बात की गई है प्राथमिक स्तर की कविता शिक्षण की सर्वश्रेष्ठ, प्राथमिक स्तर भी उसमें आपका कविता शिक्षण जो सर्वश्रेष्ठ विधि हो, ठीक है। तो उसमें होता क्या? गीत एवं अभिनय विधि, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट फुल है आपके क्वेश्चन। और नेक्स्ट आपका इसके पहले आपने वीडियो नहीं देखा है, ठीक है, इसके प्रैक्टिस सेट आपको बेल आइकन में ऊपर देखिएगा, प्रैक्टिस सेट आपको ऊपर मिल जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट अगला प्रश्न देखेंगे, सभी की, चाहे मैथ्स की बात करूं चाहे ईवीएस की बात करूं, ठीक है, सभी लैंग्वेज की सभी पांचों सब्जेक्ट की आपको यहाँ पे प्रैक्टिस सेट चल रही है, जो इंपॉर्टेंट बहुत है। सभी प्रैक्टिस सेट प्ले प्लेलिस्ट में जाइए और अटेंड कीजिए, आप लोग आराम से यहाँ पे प्रैक्टिस सेट करिए, ठीक है। क्वेश्चन देखेंगे कि उपचारात्मक कार्य होना चाहिए, जो उपचारात्मक कार्य होता है कैसा होना चाहिए, तो उपचारात्मक कार्य प्रत्येक पाठ के बाद किया जाता है। उपचारात्मक प्रत्येक पाठ कर लिया जाता है, इसके बाद आपका उपचारात्मक कार्य किया जाता है, ठीक है। I hope आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ रहे होंगे, स्टडी कर रहे हो और समझ भी रहे होंगे। किस पद्धति में बालक स्वयं अपना सुधार करता है, ऐसा बताना है आप लोगों को कि ऐसी कौन सी पद्धति है जो बालक अपने जो सुधार है स्वयं कर लेता है, तो वह हो यही जे, क्या होती है, जेक टाट विधि, ठीक है। किस पद्धति में बालक स्वयं अपना सुधार करता है, वह पद्धति है जेक टाट विधि, ठीक है। ध्यान दीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान या प्रयोग, या एक से अधिक जब भाषाओं का ज्ञान या प्रयोग क्या कहलाता है, ठीक है। विकास में बाधा होता है, ज्ञान में बाधा होता है, संज्ञानात्मक ज्ञान में बाधा होता है, या आपके संज्ञानात्मक ज्ञान के विकास में सहायक होता है। एक से अधिक भाषाओं का ज्ञान तो देखिए बाधा तो हो नहीं सकता है आपका, ठीक है। अधिक जानना हो तो आपकी अच्छा आईक्यू लेवल बढ़ेगा, ठीक है। मैथ्स के साथ साथ जब हम आपके लिए प्रैक्टिस सेट लाते हैं, hindi pedagogy ग्रामर भी साथ में करा रहे हैं, तो क्या हो गया ये आपका संज्ञानात्मक ज्ञान में क्या होगा, विकास में सहायक होता है आपका, ठीक है। हिंदी के साथ साथ आप मैथ्स की क्लास भी ले रहे हैं, ईवीएस की क्लास ले रहे हैं, pedagogy बाल विकास की भी ले रहे हैं, ठीक है। तो संज्ञानात्मक ज्ञान के साथ ज्ञान के विकास में आपका सहायक हो जाता है कि सभी आपके प्रैक्टिस सेट अटेंड कर रहे हैं आप लोग, ठीक है, एक ही चैनल पर। यहाँ पे अगला प्रश्न देखेंगे, छात्रवृत्तियाँ एवं पुरस्कार प्रदान का आधार रहता है। जो छात्रवृत्तियाँ दी जाती हैं बच्चों को और पुरस्कार प्रदान किया जाता है, उसका आधार रहता है, क्या आधार रहता है, उपलब्धि, निष्पत्ति परीक्षण। उपलब्धि परीक्षण बोल दें या आपका निष्पत्ति परीक्षण बोल सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि भाषा संसार का नादमय चित्र है, कथन है, किसने कहा है कि भाषा जो है आपका संसार का नादमय चित्र है? कथन किसका है? सुमित्रा नंदन पंत जी का है, जयशंकर प्रसाद जी का है, गुलाब राय जी का है या डॉक्टर नगेन जी का है? तो यहाँ पर देखेंगे डॉक्टर नगेन जी का नहीं है, यहाँ पे सुमित्रानंद पंत जी ने कहा कि जो भाषा है संसार का नादमय चित्र है। अगला प्रश्न है आपका, बहुत अच्छा प्यारा सा क्वेश्चन दिया है, यहाँ पे सही क्रम आपको बताना है, ठीक है। I hope आप लोग अच्छे तरीके से पढ़ के इसका सही क्रम बताएंगे। चारों ऑप्शन पढ़ लीजिए आप वीडियो पॉज करके और इसका सही क्रम बताइए। पहला है निष्पत्ति परीक्षण, उपचारात्मक परीक्षण, निदानात्मक परीक्षण। यानी पहला आपका कौन सा परीक्षण किया जाता है, ये सिंपल सा क्वेश्चन है। तो इसमें पहला परीक्षण किसमें किया जाता है, तो देखिए पहला होता है क्या, पहला परीक्षण होता है निष्पत्ति। फोर्थ ऑप्शन देखिए आप लोग, निष्पत्ति परीक्षण होगा, निदानात्मक परीक्षण होता है। पहले निष्पत्ति होती है, फिर आपका निदानात्मक परीक्षण होता है, इसके बाद लास्ट में उपचारात्मक परीक्षण होता है। नी नी उ, निष्पत्ति, निदान और उपचार, ठीक है, ये आप याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखेंगे, भाषा के आविर्भाव से सारा संसार गूंगों की विराट बस्ती बनने से बच गया।
ठीक है, ये भा, भाषा के आविर्भाव से सारा संसार गूंगों की विराट बस्ती बनने से बच गया, किसने कहा है? सीताराम चतुर्वेदी ने, महात्मा गांधी ने, राधा कृष्ण ने या विवेकानंद जी ने? तो यहाँ पर जो लिखा हुआ है आपका वाक्य शब्द लिखा हुआ है पूरा, तो यहाँ पर सीताराम चतुर्वेदी जी ने कहा था कि भाषा के आविर्भाव से सारा संसार गूंगों की विराट बस्ती बनने से बच गया। अगला प्रश्न देखेंगे, बस दो तीन क्वेश्चन और रह गए इस वीडियो में। टॉप थर्टी क्वेश्चन आपके लिए डेली लेके आते हैं, डेली डोज होता है हिंदी ग्रामर और pedagogy का। इसके बाद बाल विकास मैथ्स के भी लेके आएंगे, ईवीएस की भी लेके आएंगे, ठीक है। सभी चैप्टर हम यहाँ पे कंप्लीट करेंगे आपके लिए। क्वेश्चन अगला कि सही बिंब निर्माण प्रक्रिया, जो सही बिंब निर्माण की प्रक्रिया है वह कौन सी है आपकी, ठीक है। चारों ऑप्शन आपके सामने दिए हुए हैं, ठीक है। तो सही बिंब निर्माण की जो प्रक्रिया होती है कैसी होती है? दृश्य बिंब, श्रुत बिंब, विचार बिंब, भाव बिंब। कैसे होता है? दृश्य बिंब होता है यानी देखना, श्रुत बिंब यानी कि सुनना, विचार बिंब यानी कि विचार विमर्श करना, भाव बिंब भी यानी प्रकट करना, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर देखें कि सब पढ़े सब पढ़े सब पढ़े सब बढ़े नारा दिया। सब पढ़े यानी कि सब लोग पढ़ें, सब लोग बढ़े यानी सब लोग को बढ़ना चाहिए। किसने नारा दिया था? तो सर्व शिक्षा सर्व शिक्षा अभियान का नारा है, सब पढ़ें सब पढ़ें, ठीक है, सब पढ़ें सब बढ़ें। आप देखेंगे प्राथमिक विद्यालय में हमेशा आपको सामने लिखे मिलेगा, एक पेंसिल लिखा रहता है, ठीक है, चित्र बना रहेगा, उसे उसमें आपका अध्यापिका का भी वहाँ पे, ठीक है, चित्र बना रहेगा। फिर वहाँ पर लिखा रहता है कि सब पढ़ें सब बढ़ें। ये आपकी एक बालक एक पेंसिल ऐसी आपकी बनी रहेगी, ठीक है। मैं आपको थोड़ा सा मनमोहक दर्शक यहाँ पे दिखाई देता हूँ कि ऐसे ही आपकी वो पेंसिल बनी रहती है, ठीक है। इसमें आपका लिखा रहता है, एक यहाँ पे बालिका बैठी रहती है, ठीक है, ये बालिका यहाँ पे बैठी रहेगी, वहाँ पे लिखा रहता है सब पढ़ें सब बढ़ें, ठीक है। तो किसने, किसका नारा है ये? सर्व शिक्षा अभियान का नारा है, ठीक है। अगला प्रश्न है आपकी फाउंडेशन ऑफ मेथड रचना है। जो फाउंडेशन ऑफ मेथड रचना है वह किसकी रचना है? तो किलपैट्रिक की रचना है। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए तो ये होमवर्क के लिए आपके लिए क्वेश्चन दिए दे रहा हूँ, ठीक है। ये होमवर्क के लिए आपके लिए क्वेश्चन है कि भाषा की पाठ्य पुस्तक भाषा शिक्षण में मुख्यतः पाठ होना चाहिए, विज्ञान होना चाहिए, संस्कृत होना चाहिए, साहित्य होना चाहिए कि तीनों होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए इसका कमेंट बॉक्स में आप लोग इसका आंसर बताइए और इसका आंसर हम नेक्स्ट वीडियो में जब नेक्स्ट pedagogy का चैप्टर आएगा, ठीक है, नेक्स्ट प्रैक्टिस आएगा, उसमें इसका आंसर आप लोग बताएंगे। तो I hope video आप लोगों को बहुत ही अच्छा लगा होगा। लाइक कर दीजिएगा, प्यार भरा अपना प्यार और स्नेह बनाए रखिए। सबका सबका साथ सबका विकास हमारा सपना, शिक्षक हो अपना, आप सभी मेंबर शिक्षक होंगे, मेहनत कर रहे हैं अच्छे तरीके से। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम सभी को, जय हिंद साथियों।